आप सबकी क्वेरीज थी कि nimbu ke ped में जो है फल नहीं लग रहे हैं और फूल लग रहे हैं लेकिन वो फल में कन्वर्ट नहीं हो रहे हैं। ये सब क्वेरीज आज के वीडियो में मैं दूर कर दूंगा। जो चैनल में नए जुड़े हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और अगर ये आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपके पास जो मैं नई वीडियो बनाता हूँ उसका नोटिफिकेशन जल्दी आ जाए। चलो आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप अगर नींबू का पौधा अपने घर में लगाना चाहते हैं तो नर्सरी से जो ग्राफ्टिंग से तैयार पौधा है वही लेके आएँ, क्योंकि बीज द्वारा तैयार पौधा कम से कम चार पाँच साल लगा देता है फल देने में, और जो ग्राफ्टिंग से तैयार होता है पौधा वो एक दो साल के अंदर ही फल देना स्टार्ट कर देता है। और अगर आप नर्सरी से पौधा लेके आते हैं तो उसे एक हफ्ते बाद ही दूसरी जगह ट्रांसफ़र करें। और अगर आप उसे गमले या किसी अन्य पॉट में लगाना चाहते हैं तो उसकी गहराई कम से कम चौबीस इंच होनी चाहिए। मैं ये नींबू के पौधे को नर्सरी से डेढ़ साल पहले लाया था और मैंने इसको बीस लीटर की बाल्टी में लगाया है। आप जब भी इसकी मिट्टी तैयार करें तो वो अच्छी खासी उपजाऊ होनी चाहिए, क्योंकि इसमें ये फलदार पौधा है। फलदार पौधे के लिए जो है मिट्टी उपजाऊ होनी ज़रूरी है। आप इसमें थोड़ा वर्मी कंपोस्ट और थोड़ा नीम खली और थोड़ा सा जो साधारण मिट्टी होती है जो खेत की कहीं की भी, वो थोड़ा सा रेतीली मिट्टी होनी चाहिए, उसमें इसको लगाइए। आप नर्सरी से पौधा लाते हैं और डायरेक्ट कहीं भी लगा देते हैं मिट्टी में कैसी भी, वो फल नहीं देगा जब तक उसमें गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट या कुछ भी लीफ कंपोस्ट भी मिला दीजिए, तभी जो है नींबू के पौधे में फल लगेंगे। और जब भी आप इसकी मिट्टी तैयार करते हैं तो मिट्टी ऐसी होनी चाहिए जिसमें पानी रुक, रुके ना, क्योंकि पानी रुकेगा तो इसकी जो जड़ें हैं, जड़ें ख़राब हो सकती हैं, जिससे कि आपका पौधा कभी भी मर सकता है। और इसे आप जब भी कहीं पर को रखते हैं तो धूप वाली जगह पर रखिए। धूप वाली जगह में जो है पौधे, फल वाला जो पौधा होता है धूप वाली जगह में रहेगा तो अच्छी मात्रा में फल देगा। और इसकी मिट्टी देखिए, थोड़ी सी नमी होनी चाहिए मिट्टी में, मिट्टी बिल्कुल सूखी भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जो जो अच्छे बैक्टीरिया हैं, जो अच्छा मतलब भोजन तैयार करते हैं, जैसे जो वर्मी होते हैं जो अच्छे, वो भोजन कैसे तैयार करेंगे जब तक वो गीली मिट्टी ना हो, वो पनपेंगे ही नहीं, वो तो मर जाएंगे। इसलिए थोड़ी सी नमी होनी चाहिए मिट्टी में। आप ऐसी जगह पे लगाइए जहाँ पर वो थोड़ी सी नमी है। और अगर गमले में लगाते हैं तो थोड़ा पानी तो होना ही चाहिए, ये नहीं कि बिल्कुल सूखा है।
और जब भी इसमें फूल आते हैं उस समय इसमें पानी की मात्रा आप कम कर दीजिए, क्योंकि फूल गिर जाते हैं। कई लोगों की क्वेरी होती है कि फूल गिर जाते हैं, फल नहीं बनते हैं, हम, हमने बहुत कोशिश करी, कितनी चीज़ें मिलाई, लेकिन फूल रुके ही नहीं, फल फल में कन्वर्ट हुए ही नहीं। तो आप इसको जो है धूप में नहीं रखेंगे, कहीं छाया में रख देंगे और पानी की मात्रा कभी ज़्यादा कभी कम करेंगे, उससे भी जो है फूल गिर जाते हैं। और एक मेन कारण और होता है, आप इसमें अगर कोई इसको खाद ना दें, खाद नहीं देने से भी इसके जो फूल हैं वो गिर जाते हैं। इसलिए आप इसको खाद भी दीजिए, पानी भी दीजिए। पानी ऐसा दीजिए कि नमी रहे थोड़ी, ज़्यादा पानी ना दीजिए और इसको अच्छी खासी धूप दीजिए। दिन भर की धूप में रहेगा तो बढ़िया मतलब फल देगा और पौधा भी अच्छा रहेगा। इसमें जितने कीड़े लगते हैं, कीड़े वगैरह के लिए आप नीम स्प्रे कर दीजिए। नीम का जो ऑयल आता है वो बाज़ार में आपको मार्केट में कहीं मिल जाएगा। आप उसका स्प्रे हर पाँच छः दिन में भी करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसमें जो है ये जो है केमिकल वाला है नहीं। केमिकल वाला होता तो हम कहते कि पंद्रह दिन में करिए, बीस दिन में करिए, और केमिकल वाला यूज़ करना ही नहीं चाहिए। आप नीम ऑयल का स्प्रे कर दीजिए, उससे आपके जितने कीड़े वगैरह जितने इसमें बैठते हैं वो सब मर जाएंगे और आपका पौधा जो है स्वस्थ रहेगा। जिससे कि आपके जो फल देखिए आप, फल इतने आएंगे जितने मेरे उसमें लगे हैं, जितनी बाल्टी में लगा रखा मैंने, उतने ही आपके भी नींबू के पौधे में अच्छे फल आएंगे। और आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आगे बढ़ा दीजिए प्लीज़।